वाहिकुर्ची का खालसा वाहिकुर्ची की फते अजसीन वाब कपूर सिंग किताब दा अखीद लाब पाग शुरू करन जा रहे हां सिंगनिया दी पुकार सुनी गई इते ही बास नहीं मननू दी छली हुई मुर्दा लाश जदों कोडे दी रकाब विच्चों इस दी लात चुडा के कड़ी गई तब जाए इस दे की इह सतकार नाल इस दे दुखी सबंदियां दे हवाले किती जान दी अते जीव दे जी जे उस नाल किसे नू गालबादा समा ना सी मिलिया तक कटो काटों मुर्दा दे नू दे के माननू कुझ तरवास दे लें दे पर ऐसा नहीं होया फौज देव दे रेपा आग दी कई महिनिया दी तल्ब सूबे वाल बाकी रें दी सी इना समझिया कि सूबे दा पुत छोटा बच्चा है पता नहीं हकूमत अग्गे नू किसे दे हाथ जान दी है अते साड़े बकाई दा की बनेगा इना सिपाईया कठे होके चटपट मन्नू दी लोथ नू अपने कबजे विच लेले आते गजवाज के साफ कैया दता की लाश नू उस समय तक दफन कफन नहीं करन देवागे जद तक साड़ी सारी बकाया तलब तार नहीं दती जान दी इतिहास विच लिखिया है कि फोजीया ने मन्नू दी लाश नू पांज दिन दबड़ना दता छेकड़ छीवे दिन मुराद बेगम ने सारा बकाया तार के खसम दी लाश नू प्राप्त करके दफनाया एवी लिखिया मिलदा है कि लाश गाल गई सी अते इस्तों सड़ी हुई बदबू आवदी सी सिंग्णियानू खाल से दा छडा ले जाना सिंग्णियानू कश्च देन दी खबर कुछ दिन पहला खाल से नू मिल चुकी सी अते खाल सा उना नू छुडान लई सोचा विच सी के एका एक मीर मनू दी मौत अते लहौर विच हफडा दफडी दिया खबरां वी तरने दाल विच छेती ही पहुँच गईया हुण खाल सा सिंग्णियानू जालमा दी कैद विच्चों बंद खलास करान लई त्यार बरत्यार होके लहौर पर जा पया अते जान दे ही कुझ कुने नौ लखे दी फोज नू जाके रिया अते बाकी दे सिब्दे नकास खाने दी इमारत पर आ पये अते पूरब वालतों कंद विच्च खुला पाड़ पाके नकास खाने दे पोरे विच जावडे जे कारेग जान दे होए सरबत बीबिया बच्चिया नू चाट पाट बाहर ले आंदा अते अपने कोड़ियां पर इक इक पैन नू चाड़ ले आ इस तरह सापदी बांध खलासी कारके अपनी निर्पैता ते पंथक प्यार दा अदुत्ती सबूत दता एहे गाल नौ नवंबर सान स्तारा सो तरवंजा दी है नवाब कपूर सिंग दा चलाना नवाब कपूर सिंग ने जाद अपना समा नेड़े डिठा ता आपने शरी अमरी सर विच खाल से दैक वड़ाइ काथ कीता जद लगपग सारा पांथ 71 हो गया ता आपने अस्तो सुधी दसमी नू शरी काल तक साहिदी हजूरी विच अमरी तवेले दिवान विच सरबत खा जी दास ने जद वी आप तो कोई दान दी मंग किती है ता आप सदा ही दास नू निवाज दे रहे हो उन इस समय में आप तो एक अंतम दान मंग दा हां अते मैंनू आप तो पूरन आज है कि आप मैंनू इह दान बक्ष के निवाजोगे ओह मांग एह है कि आपने एक मुठ होके रहना इस समय एह दास आपनू उस दी सौंपने विच सौंपन लगगा है जो गुर सिखी दा उत्तम नमुन्ना है ओह महान हस्ती जसा सिंग आलू वालिया है आपने उस दी अनुसारता विच जथे बंद होके रहना खालसा जी आपने आपावार के बढ़ियां बढ़ियां कुर्बानियां की तियां हन जस दा फाल हुन छेती निकलन वाला है पर इस सारी सफलता दा पेद आप दी जथे बंदी विच है इस समय सरबत खालसे ने नवापकपूर सिंग दी मांग दी परवान गी अकाश जकारियां दी गूंज नाल दती इस दे उपरंत आपने शिरी कलगी तर जी दी गातर दी शिरी साहिब जो आपनू माता सुंदरी जीतो प्राप्थ हो इसी सदार जसा सिंग नू बक्षी एहे अमोलक शश्तर हुन रियासत क पूर्थला दे तोशा खाने विचे सनमान नाल इस दे नाल ही पांथ दी जथे दारी उस दे हाथ सौंप साच खंड जावसे एहे कटना सान स्तारा सोतर वनजा दी है आपता सस्कार बाबा अटल जी दे देरे पास किता गया ते उस पर थाए नवाब कपूर सिंग दी संग मरमर दी समाद बाबा अटल राए जी दे नौ छ इक ओंकार समाद नवाब कपूर सिंग जी बहादर बजुर्ग महराजा साहिब बहादर वालिये कपूर थला इस समाद नू सरखे तरखन लई इस दे चोगिरते जंगला लगा होया सी जीवन पर इक द्रिष्ट नवाब कपूर सिंग दा काद चोखा उच्चा सी इन्ना उच्चा की ओहो जाद कई हजार दाल दे जवाना नाल मिलके तुर्दा हुंदा सी ताहो उच्चियां सैन का नालों वी उच्चा दस्दा सी चेरा इन्ना सुंदर लाली पिन्ना ते तेज में सी के दर्शन दी इक चलक नाल देखनवालेयां दे मन वसिकार कर लेंदा सी चाती इन्नी सडोल जिमे किसे वड़े मला मारू पहलवान दी हुंदी है डोले इन शक्ती पर पूर सान की इना नाल जिस पर अपनी तेग दा वार कार दे हुंदे सान इक साट नाल उस अपागे दी अल्ख मुकादन दे सान आव दे कद काथ वारे मोल वी बुटे शा लिखदा है नवाब कपूर सिंग सुन्दर सरूप अते उच्चे कद वाला बीज सी चोडी छाती अते शक्ती मान डोलें वाला सूर्मा सी उस दे चेरे दा तेज ऐसा पर बावजनक सी के जेडा उसनू इक वार मिलदा सी ओहो उस तों विच्छडना ना सी चौंदा ओहो सुबावक बड़ा दानी सी इस दे लंगर विच्चों बिना वितकरे दे गरीब ते अमीर सबनू हर वक्त खान लेई परशाद मिलदा सी ओहो तीर अते तुपक दा अच्चुग निशान्या बाद सी आप दा मन पावदा थियार शिरी साहिद सी जिसनालो हो कोर संगरामा विच्च जर्वाने आदे आहू लाके राख दन्दा सी उस दी बोल चाले नी रसपरी हुंदी सी के सुनन वाले पर जादू वाला पर बाव पेंदा सी निरपैता प्यान करन तत्यां विच्च जदो गोलियां ते तीरां दा मी सावन दी चड़ी वांग वारहा हुंदा सी एहे निरपै जोदा मस्त हाथी दी तरा चूमदा चामदा सापतो मूरे वैरियां पर तुट पेंदा सी इस समय हो अपनी जंदगी तो हाथ तो के ऐसी तेग चलांदा के जो वी सामने ओंदा उसनू टैटेरी का दंदा एहा कारन सी के आप दा सरीर फटा नाल छाननी होया पे आसी आप दे सरीर पर कोई था बिना फटा दे ऐसी नहीं सी जिते चार उंगलां दा चपा रख्या जाए ते उस दे हेट का ओदा निशान ना होवे इस नर्पैता दा फाल सी के फते सदा आप दे पैर चुमदी हुदी सी पंजाद दे इतिहास दा परसिद लेखक मुहम्मद लतीफ लेखदा है नवाब कपूर सिंग नू इस गालदा मान सी के उसने अपने हतनाल 500 मुसलमान कतल किते सा सेयद मुहमद लतीफ दा एहे लिखना कि नवाब कपूर सिंग मुसल्माना नू शत्रू जान के कतल कारदा सी ठीक नहीं पर ओ एवी नासी सहार साकदा कि उसदे प्यारे देश नू इरान, काबल अते खैबरतों जर्वाने आके पैरा थले लितारन इस दे बच्चे बच्चियां तान ते पदारत उस दे वेख दे वेख दे लुट के ले जान, तरम अस्थाना दी बेदबी कारदे रेन अते जालम सही सलामत बाच के निकल जान लतीफ दी उपर दसी गंती दा वदेरा पाग कठोर दल नादर शा अते निर्दई अबदाली दी कैद विच्चों कई हजार हिंद दिया इस तरियां ते पुर्शा नू उना दी गुलामितों छुडान समे मारे सां एहे गल इतिहास तो सपश्ट है कि नवाब कपूर सिंग नू मुसल्माना नाल वैर नहीं सी सगो ओहोता जालमा नू सिख्या देन लई अपनी तेग वर्त दा हुंदा सी पर जदो कदे देश दे मुसल्मान हाकम मानतों वैर पाव मिटा के बाहर दे वैरियां दे हमलिया तों हिंदू नू बचान लई ते पंजाब दी जनता दी रख्या लई कपूर सिंग तों सहायता दी जाचना कर दे हुंदे सान तादो हो सच्चे दिलों बदेसी लुटेरियां दे टाकरे लई उना नाल मिल के डट जानदा सी उधारन लई सान स्तारा सो तेती तों स्तारा सो पेंटी ताक जद जकरिया खान अपने प्रण पर स्थर रहा तदो ती कपूर सिंग ब्राबर उस दी सहायता कादा रहा इसे तरा सान स्तारा सो संताली नू जद अधीना बेख खान ने खाल से मुरे सुलादा हाथ लमकाया तर नवाक पूर सिंग उसनू पुरी सहायता दंदा रहा जथे बंदी दी महान शक्ती आप दे गुण पूशत जीवन दे अनेक गुणा विच्चों इक उच्चा गुण एसी के आपने अपनी सबिता दे परबाव नाल खेरू खेरू हो चुके खाल सा पांथनू इक जथे बंदी विच जोड के अतियंत शक्ती मान बना दता बंदा सिंग भादर दी शहीदी दे उपरांत किसे सफल आगूदी थुड़ दे कारण सारी कौम खेंड के डाड़ी ने तानी हो गई सी एहे आप दी अथक काल अते उच्चे आदर्शक सिखी जीवन दा काम सी जो आपने सरबत खाल से नो एक लड़ी विच परो के अदुत शक्ति मान कारदता शिरिकल्गी तर दश्मेश पिता दे बाद एही दुजी वार सी जो दो सारा खाल सा पंथ एक मिक होके दुखियां दी पलाई लेई आप पावारन लेई सदा तत पर रहेंदा सी दल अते मिसलां दी साजना जद सारा पंथ आप दे प्यार विच एक इक दा ना बुड़ा दाल अते दुज्जे दा ना तरना दाल रख्या बुड़े दाल विच विडेरी उमर दे बीर रख्या अते तरने दाल विच नौजवान जो दे सान जो लोड़ दे समेश दूर दूर उड़के पौन जान दे सान अते आपने आगुदे हुकम नाल रा पर्मार्थक जीवन तो अमरित पान करना वड़ी सुपाग दा समझया जानता सी वाक सिद्धी बारिता सर्ब सदारंदा है पका निश्चा से के आप दे मुख तो निकली होई असीस सदा सफल हुंदी है बाबा आला सिंग जी बानी रियास्त पटेाला ने वड़ी वड़ी आई समझ के बड़ी शर्दा नाल आप तो अमरित पान कीता सी ठीकरी वाले रियास्त पटेाला विच जिस थाई दिवान विच बाबा जी ने सने सैंकडे होरना अभी लाखिया दे अमरित छक्या बाबा आला सिंग जी ने उसे थाई आप जी दी सदीवी यादगार वज्जों एक बड़ा पक्का खूल वाया एहे इतिहासक खूँ अज तक मुझूद है साम 1733 तों 1733 तरवंजा दे विचाले पांथ दे सब्बे कारज आप दी परवानगी नालहुंदे सान मुकदी गाल एहे की नवाब कपूर सिंग दा जीवन पूरन गुर सिखाँ वाला अदर्शक जीवन सी अत कठन समें पांथनू चारदियां कलाविच रखना अब्दुसमद खान दलेज जंग जकरिया खान याया खान अते मीर मन्नू दी हकूमत समें संसार दा कोई कश्ट नहीं जो सिखादा ना निशान मिटान लई हकूमत वलनों इना नू ना सी दता गया विशेशकार के जकरिया खान नेता इस काम विच अत कारदती सी इस दे समें शाही फर्माना विचे सिंगा दे सिरा लई इनाम नियत होय इना दा पिंडा विचे रहना जुर्म समझे जानदा सी इना पर अनाज वेचने गुना सी सिंगा नू वेक के फड़न वाले नू इनाम मिलदा सी अते ना फड़ावन वाले नू मौत दी सदा पुक्तनी पेंदी सी इनने प्यानक ते करड़े समय सिखी नू बचाई रखना एहे आप दी दूर द्रिष्टी दा काम सी इना कठन ताईयां विच आपने खाल से दी रहनी बैनी बदल दती, सूरत बदल दती, खाना बदल दता, बोली बदल दती, ना बदल दते अते सारी जीवन जुकती बदल के नवे सच्चियां विच टाल दती जिस दे परबावनाल खाल सा पाख़दी कुठाली विच्चों कुंदन होके निकलिया जालमा ने खाल से दे लंगर बंद किते आपने इस्ताना लंगर मस्ताना रख्या खाल से परदाल पाजी वेच्चंदी मनाही कार बती खाल से ने अलूना काते पते शकण नो सब्ज पुला समझ लिया कई कई दिना दे प्रंट कदे छोलियां दी मुठ खान नो मिलदी इस्ताना खाल से बदाम राक्के माननो संटुष्ट कार लिया इस तरह निरास्ता या टैंदियां कला तों खाल से नू बचा के आपने चारदियां कला विच रख्या इत्थे तक आपने कौम दे जीवन विच तब दिली लायां दी के सिंगा दे निताने ते बे अर्थ नाउंवी बदल के उच गुणा ते दबदबे दे लखायक ना रखे जिहा की निका सिंग दी था, सुमेर सिंग, तोता सिंग दी था, जंग बहादर सिंग, बिला सिंग दी था, शेर सिंग, कसीटा सिंग दी था, मुगल दमन सिंग, फकी सिंग दी था, अमीर सिंग आदी रखे इस तरह आप जी दी गवाई विच खाल से दी बोली, खान, रैनी दे बदल जानना खाल सा इन्ना अमर ते सुर्जीत हो गया की इसनो मिटान वाले आप मिट गए पर खाल सा पहला तो वी वदेरा शक्ती मान ते चारदिया कला विच संसार पर वदेया सिखी दे परचार दी लगन नवाप कपूर सिंग दे मान विच अमरित परचार दी लगन इन्नी परबल सी के हो अपने जीवन दा मुख मंतव पांथ दी एहे सेवा समयदा सी आप दे परचार खेतर दी चोन विच एक खास उचीता दृष्टी मूरे आ खड़ोंदी है जिस दे कारण उसता जीवन होर वद बुलंदी पर दस पैंदा है ओहो एहे है कि आपनू तरम जुद दे कमातों जाद जरावी वेहल मिल दी ता अराम करन दी थां आप अमरित परचार दी सेवा विच जुट जान दी आप इनने जान्स नहीं सांकी अमरित परचार विउना श्रेणिया विच कार दे सांद जीना नुहंकारी लोग डीविया जाता समझ देहन अर्थात रविदासिये, रामदासिये, कलीर पंथिये, चीवर, जुलाहे अते होर अनेक अच्छूत जातियां दे इस्तरी आप पूरत हुन्दी सी, के जो कोई आप दे बचन सुन्दा सी, पामे हो किना कठोर मन क्यों ना होवे, उह चाट सिखी दी, शमादा पूरा वान जान्दा सी, आप दे इस महान गुन्दे सामने असिख, पक पाती, तिहासक, लेख कवी, सर्चुकों दे सां, सैयद मुहमद लतीफ लिखदा है, नवाब कपूर सिंग ने हजारां दी गिंती विच जटा, तरखाना, जुलाहियां, चीवरां, अते छत्रियानु अपने हत्थी, अम्री छका के गुरु गुबिन सिंग दी सिखी मंडल विच अपेद गीता, उस समय एक मन्नी हुई गाल सी, के कल गीतर जी दे जोती जोत्स मावंदे बाद आपने जिन्मी वाद गिंती विच प्राणियानु अम्री छकाया, किसे होर ने नहीं छकाया, आप दी नित दी जीवन जुपती एहे सी, रसना नाल बानी पड़ दे, अते माला दी थां हत्था नाल, अम्रित अभी लाखियां लीक छेर सीज़ दे रहें दे सां, आप दे जीवन देस उत्तमन मुन्यनु वेके बुड़े दाल दे अनेक सिंग इसकार विच लगे रहें दे सां, जथेदारी नू निज्जी वरासत नहीं बढ़न दता, सान स्तारा सुतरवंजा विच जद्नवापक पूर सिंग ने आपने हुकम स सिंग नू पांथ दी जथेदारी नहीं दती, सगो आप इस पाद नू पांथ दी पावन अमानत समय दे सां, इसलिए आपने एहे वड़े आई जथे विच्चों इस पदवी दे हाथ तरायोग समझ के पांथ दी एगवाई दी वाग डोर बहादर जसा सिंग अलु वालिया आप दी एहे चोन अगे जाके नी सफल सिद्ध होई के आप दी दूर दर्श्टी दी अते निशकाम सेवा दी मोहर अपने आप मना पर छप जान दी है मुकदी गाल एहे है कि जिनने उच्चे गुण के से संपूरन गुर से खलेई लोडिन दे हान वो साब आप दे जीवन विच पाए जान दे सान नवाब कपूर सिंग इतिहासकारां दी नजर विच लेपल गृफण जो खाव से दितिहास नो अपनी दरश्टी कोन अनुसार तरोड मरोड के लिखन विच अपना हुनर समझदा सी नवाब कपूर सिंग दा जीवन जो अनगिनत गुणा नाल पूशत सी उस अगे सीस चुकाउंदा हुया अपनी पसिद पुस्तक दी राजाज आफ दी पंजाब विच लिख़दा है जाद तक नवाब कपूर सिंग जीवदा सी उस सिखादे सारे आगवाँ विचों पहले दरजे दा मन्या जांदा सी एहे ओही महाबीर सी जिसने खाल से दी खेरू-खेरू हो चुकी कौम नू जथे बंद कारके खाल सा दाल दे रूप विच मूर्तिमान कीता सदाब जसा सिंगrek ने भी खाल सी विच बड़ी पर सदता पाई सी पर उसदी वडियाई दा वसीला भी नवाब कपूर सिंग सी नवाब कपूर सिंग दा जद अंतसमा नेड़े आया ता उसने शिरी गुरु गुबिंस सिंग दा बक्षिया गुर्ज जसा सिंग नु सौंब के खालसा पांथ दी जथेदारी उस देहाथ दती एहे कटना सानस्तारा सोतर वंजा दी है कनया लाल राय बहादर कनया लाल तारीख पंजाब विच लिखता है नुआब कपूर सिंग को तमाम सिख अपना पेशवा तसवर करते थे और जो सक्ष उसके हाथ से पाहुल अमरित लेकर सिख बनता वो फकर करता कि मैं वो सिख हूँ जिसने नुआब कपूर सिंग से पाहुल ली है हजारों जाट, तरखान, अच्छूत, खत्री और अरोडे उसने सिख कर डाले उसके हाथ से बने हुए सिख बड़े बड़े दौलतमंद होकर वालियान, मुल्क, साहिब दौलतव हश्मत बन गए उसका बचन था कि मैंने अपने हाथ से 500 मुसल्मान रुटेरों को कतल किया है जो अमल मेरी मुक्ती का मुझब होगा मौलवी बुटेशा, बुटेशा असल नाम गुलाम महियुदीन लिखदा है नवाब पूर सिंग, बड़ा परताप्ती, सुन्दर, उच्चे, कद, चोड़ी छाती वाड़ा बड़ा ताकतवर अते निहायत दानी आगू सी उसदे लंगर विच्चों फकीरानों हर वेले परशाद मिल्दा रिंदा सी जेडा एक वेरस नों मल्दा सी उसदा मन उस्तों विच्चडन नों ना सी करदा फते ने सदा उसदे पैर चुम्मे डाक्टर गोकल चांद डाक्टर गोकल चांद अपनी दृष्टी कोंतों सिख इतिहास दे चंगिक हो जी हान आप अपनी लिखत पुस्तक सिखां दा प्रिवर्तन विच नवापक पूर सिंग बारे लिख दे हन बंदा बहादर दी शहीद दे बाद जदो खालसा खेरू-खेरू हो गया सी एहे किसे दूर दर्शी दा कामसी के खेंडे होए खालसे नू मुढ जथे बंद करके अत्शक्तिमान बना दता आप दी बीवता ते उच्चतर मी जीवन दा खालसे दे अगवाँ दे मना विच एक नवे ख्याल दा बीज पादता ते खालसे हुन तारमिक सिदानता दे नाड देश दी अज़ादी अते खालसे ले राजपाग दी प्राप्ती दा सिदानत भी अपना लिया इसने पहला खेलरे हुए खालसे नू दोमा दलांदी रूप विच जथे बंद किता फिर इना नू पंजाब आगविच वांड के इनादाना मिसला रख्या सिंग पुरिया मिसलदा बानी आप नवाप कपूर सिंग सी जेहा सी पिछे लिख आये हां की केवें कपूर सिंग फैजल पुरिया गरिबां विच्चों उनती कारके सारे पंजाब विच एक बहुत बड़ा शक्ती मान मुखी आगू बान गया दिली दे बाशा ने जद खासे नाल मेल रखन लेई नवाप बी दा खिलत अते जागीर अमरी सर पेजी सी ता सिंगा पिलना इसनों परवान करन तो ना कार दती इस समय कपूर सिंग खासे दे दवान विच पक्खे दी सेवा कार रहा सी सिंगा वल्लों खिलत ते नवाप भी आदी सनों दती गई उस दिन तो उस दाना नवाप कपूर सिंग परसद होया थोड़े समय दे उपरांत नवाप कपूर सिंग ने फैजुला खान तो फैजुला पूर फते कार लिया इस दाना उसने बदल के सिंग पुर रख्या इसे कारण उस दी मिसल दाना सिंग पुरी वक्यात है इस दी मिसल दी वर्यामता दा सिक्का अमरे सर्तों दिल्ली दियां कंदा तीक मन्या जान्दा सी जेहा की उपर लिख आई हाँ नवाब कपूर सिंग सिख मुखियां विच्चों सब तो वाद शक्ती मान आगू सी सारे सिंगां विच ओहो महान पवित्तर जीवन वाला सांत मन्या जान्दा सी इसलेई उसनों सारा पांथ सतिका आदा होंदा सी सैयद मुहमद लतीफ सिंग पुरिया जथे बंदी दा बानी नवाप कपूर सिंग सी इसने फैजल पुर नू सने ताल के दे उस दे मालक तो फते कार के उस दा ना सिंग पुर रख्या जिस तो इसकराने दा ना सिंग पुरिये पर सिध होया खालसा दाल कपूर सिंग दी योग अगवाई विच उन्नती दी चोटी पर पुज्जा एह सिख आगुआ विच साबतों मुखी आगु मन्या जान्दा सी इस दी वडियाई दा कारने है सी के उसने सिख दे मान विच एह बीज बीज दता सी के सिंग पंजाब विच सुतंतर राज दे मालक होने चाहिदा हां पंथ ने इसनों नवाबी दा पद बक्षया सी उसने हजारा दी गिंती विच गुरु गोबिन सिंग दा अमरत बिना उच नीच दे विटकरे दे आम जनता नू छका के सिखी विच मला ले आ सी जिना विच जाट, तर्खान, खत्री, चीवर, जुलाहे अते अच्छूत जातियां दे मनुखवी शामल सां सिखा विच ओहो इन्नी उच्ची रैनी ते महान आत्मक जीवन वाला सांत सी के उस दे हथों पाहु लैनी बड़ी फखर समझया जानता सी उसनों इस गालदा विमान सी के उसने 500 मिसल्माना नू अपने हत्थी मार्या सी इसनों ओहो अपने जीवन दी कल्यान दा वसीरा समिदा सी नवाब कपूर सिंग ने कई वे दिल्ली तक दा इलाका सोद्या सी जनरल गार्डन जनरल गार्डन सिखां दे तिहास दा परसेद लेखक है वो खाल से दे उचगुना नू अपनी लेखनी द्वारा बड़े उत्तम टांगना परगड करदा है नवाब कपूर सिंग ने खेंडी होई खाल सा कौम नू मुड जथे बंदकार के दलां ते मिसला दी साजना साजी दे खाल से दे मना विच अजादी दी बी दे बीजने दे करा माती करतमा बारे इंज लिखिया है जिस दा सुतंतर अनुवाद हेट दन दे हां गुरू गोबिंद सिंग दे समाज आन दे बाद खाल सा कौम खिंड गई सी मिदान जंगा विच इस्तिगवाई करनवाडा कोई आगू नासी रहा इरानी हमलावर नादर शास तारसो ठती री चड़ाईतों कुझ पहला एहे मुड जथे बंद हो के कई जथियां मिसलां दे रूप विच परगट होई इना मिसलां दे सदार अगे जाके वरियाम सूर में सिद्ध होई इना दा साब कुझ सांजा सी दुख सुक सांजा सी कमाई सांजी सी एहे कमाई पहला एकको पंडारे विचे कठी रखी जान दी सी अते लोड अनुसार सब कोई इसे खजाने विच्चों जथे दार दी राही प्राप्त कादा सी मैक ग्रेगर मैक ग्रेगर अपनी लिखत हिस्ट्री आफ दी सेक्स विच लिखदा है सैजला पुरिया मिसल दा बानी कपूर सिंग सी एहे बड़ा बहादर निडर सूरमा सी एहे गे जाके नवाप कपूर सिंग दे नानाल पसंद होया इस दे जीवन दा बहुत समाख खान बहादर जक्रिया खान गवर्नर लहौर दे नाड रण पूमिया विच लड़देया बीतेया अते एहमर शाब दाली दे समे संसार्तों कूछ कार गया रतन सिंग पंगू पाई रतन सिंग पंगू करता प्राचीन पंथ प्रकाश नवाब कपूर सिंग दे जीवन पर अपनी रचना विच थाओं थाईयों चानना पौदा है नवाब कपूर सिंग दी गवाई विच खालसा पांथदा बड़ा परताप वदिया तुर्क वी इस दे रोबतों पैखान दे सन अते जगीर दे टके आप उगरा के उस दे पास पहुंचादन दे सन पंगूजी लिख दे हन कपूर सिंग नवाब पै तो सिंग नवदियो परताप तुर्क खुशामद बहु करे टके दे काले आप पंगूजी अगे जाके दास्तिहन की कपूर सिंग नवाबी मिलन पर उस विच हंकार या वडियाई ना सी आई जियों जियों पांथवलोस नो मान ते सितकार मिलदा तेओं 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 ओहो फलदार बिर्च वांगूं होर होर ने मरता नाल पांथजी सेवा करन विच वद वद के तत पर हुंदा जांदा सी खेंडे होए खाल से नो जदा आपने एक पावन जथे बंदी विच ले आके कि लड़ी विच प्रोव दता ते उस विच इनना गुडा प्यार पार दता कि ओहो आपस विच सके पाईया तों विवाद प्यार कार दे सांग एहे कई हजार दी गिंती विच हुंदे होए ओहो आपने आपनों एक प्रिवार दी तरा समय दे सांग एना दा साब कुझ सांजा सी एक दे दुखना साब दे मन विच चन गुठ दी सी आते साब दे सुखनान मनानू ठांड पेंदी सी मुकदिगा लेहे कि नवापकपूर सिंग दी देख रोख विच सांजी जथे बंदी अते संजा पाई चारा सके पाईया तोल जीवन बिताम था सी ग्यानी ग्यान सिंग अपनी रचित तवारीख गुरु खालसा विच नवापकपूर सिंग बारे यों लिखदा है चार्दा होया वैरियां दे सिर जार चार्दा सी इस दे सारे स्रीर पर फटा दे चिन सन इसनु इस गाल पर मान सी के इसने पंत सेवा दे रण खेतर विच अपना सरी जखमा नाल छाननी करवालेया सी पर कदे मिदान जंग विच्चों पिछे नहीं सी हटेया नवाब कपूर सिंग नों सिखी दे परचारदा बेंतचा सी हजारां ही अड़ अड़ जातियां दे आदमियानों इसमें अमरी छका के सिंग सजाया सी उच नीच दी कोई परवाना सी कार्दा अते शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी दे हुकम नों पूरा कार्दा रहा खाल से विच इसनों बड़ी इज़त दी निगानाल विख्या जान्दा सी लोग की इस दे हत्थों अमरी छकना चंगा समी देसान महराजा आला सिंग वाली ये पटे आडा नेवी इस दे हत्थों ही अमरी छक्या सी जिस दी आदगार विच ठीकरी वाले जिते नवापक पूर सिंग रहा कारदा सी पका खूल वादता सी ओहो हुन तक मौझूद है पाई काहन सिंग जी सिख्षी मंडल दे पर सिद विद्वान पाई काहन सिंग जी लिख दे हन एह तर्मी वीर पांथ दी वड़ी सेवा कारदा रहा अते करणी वाले सिंगा विच इस दी गिनती होई आदी नवापक पूर सिंग दा दे हांत स्तारा सुतरवंजा नू अमरी सरविच होया तेस दा अंतम संसकार बाबा अटल जी दे दोरे पास किता गया ग्यानी ठाकूर सिंग जी पांथ खासे दा परसिद खोजी ग्यानी ठाकर सिंग नवापक पूर सिंग दे जीवन पर इंज परकाश पावदा है सिंग पुरिया मिसल दे मोड़ी नवापक पूर सिंग साहिब जी होई हन आप गुर्मत गुर्बानी दे प्रेमी नितनेमी जितिंद्र बचन पाल तर्मी जोदे सुहर्द गुरु पांथ दे हित्तु अते सेवक पाव रखन वाले सान आपनू पांथ गुरु वलो नवापी दा खिताब मिले आ सी प्रिंसिपल तेजा सिंग ते प्रोफेसर गंडा सिंग आपने समेदे दो परसिद इतिहास खो जी प्रिंसिपल तेजा सिंग जी ते प्रोफेसर गंडा सिंग जी नवापक पूर सिंग बारे यों विचार लिख दे हन जस्दा संखे पाव इहे है नवाब कपूर सिंग अपने आत्मक अतिसंसारक उच्चे जीवन लई सारे पांथ विच सतिकार्य जान्दा सी दोमें दला दी वांग डोर उस दे हाथ सी उस दे हत्थों अमरित पानकर्न विच बड़ा मान समझा जान्दा सी उस दे मुक्तों निकले बचन सफल हुंदे सांग नवाब कपूर सिंग दी संतान आप दे कार संतान नहीं सी अपने पती जे खुशाल सिंग नू ही आपने पुत्रा वांग पालया सी जिहा की पिछे लिख्या गया है की नवाब कपूर सिंग ने जथेदार नू वरासतना सी बनाया सगो पंथक सेवा लई जिसनू खाल से दी सियान अपनाल सेवा ने बान दे योग समझेया उसनू एहे मान बख्षया ओह सर्ब गुना निप्पुन हस्ती सरदार जसा सिंग अलू वालिया सी जिसने आप ते पैरा दे चित्रा पर तुर्के पांथविच वड़ा मान ते नाम पाया सी अते खाल सा कौम दी वड़ी सेवा की ती आपने खाल से दी महान शक्ती दा ऐसा वचित्तर चम्तकार दस्या की उसने कुझ समेले लहोर दी इसलामी राइतानी पर कबजा कार लिया इसे तरह दौबे दा सारा इलाका मुसलम पट्टियां तों शम्शेज दे जोर नाल फते कारके कपूर थला अपने रियासत दी राइतानी स्थापत कीती पंथक जथे दारी तों वक सिंग पुरी मिसल दी वागडोर नवाप जी दे पती जे सरदार खुशाल सिंग ने अपने हथ लई बहादर खुशाल सिंग वी अपने वरियाम ताया जीवांग महान सूर विर्जोदा सी इस दे नाल ही सिखी दे वादे दी लगन अते दुखियां अनाथां दी रख्या ते सहाइता करनी है अपने जीवन दा मुख मंतव समिदा सी सम्मत अठारा सो वी बिक्रमीनु खालसे ने जद सम्मिलत शक्ती नाल सरहंद पर चड़ाई करके इसनु फते कार लेया ता इस समय सरदार खुशाल सिंग ने अपने जीवन तो हथ तोके उहो तेगा मारियां सान की वेखन वाले हरान रह गई सान इस फते नाल खालसे दे कबजे वीच बवंजा लाख दा इलाका आगया इस वीचो सरदार खुशाल सिंग ने कंदोला कनोली यते पर्तगड देद लाख रुपए आमदन दा इलाका अपने दिकार वीच ले लेया इसे तरह सम्मत 1825 शेख निजामो दीन हाकम जलंदर परतावा करके राण तक्ते विच उसनों पारिहार दती ते उस दा सारा इलाका फते करके आपने कबजे वीच कर लेया इना विच्चों जलंदर, बलंदगड, हैबतपुर, पट्टी, नूरपुर अते बहरामपुर विशेश करके लिखन योग हां इस समें लगपागतेन लगदी रियासत इस सर्दार दे हाथाई इस दे उपरन सर्दार खुशाल सिंग ने अपना निवास जलंदर विच रख्या सर्दार खुशाल सिंग्ग दे चलाने दे बाद पिता दा सारा तालका उस देस पुत्तर सर्दार बुद्ध सिंग्ग दे हाथ थाया जिसनों इसने होर वी वदालेया सर्दार बुद सिंग दे जीवन विच्वी अपने पिता पिता मा दे साब गुणा दा चल का पेंदा सी इस सर्दार दे साथ पुत्तर सन इना विच्चों सर्दार अमर सिंग साप्तो वड़ा सी इसने अपने पिता दी जाधाद अपने पाईयां विच इस परकार वांड दती पुपाल सिंग नू कनोली सने इलाके दे गुपाल सिंग नू मनोली लाल सिंग नू बंगा हर द्याल सिंग नू बेला गुर्द्याल सिंग नू टालगड दिया सिंग नू कंदोला देदतिया ते अपने लेई पर्तगड रख्या इह कराना खासे विच बड़ा सतकार्या जानदा है इना दे विवास बंद बड़े बड़े उच्चे कराने विच होए हन जेहा की सरदार मनोली, सरदार पगवन सिंग स्पुतर सरदार सिंग दी माता राजा बदन सिंग रईस मलोद दी कन्या सी अते इस दा पहला वया सरदार जीवन सिंग शहजाद पुरिये दी लड़की नाल होया सी इस बिबी दे चलाने दे परंत दुझी शादी सरदार बलवंत सिंग रईज अटारी जिस पुत्री नाल होई इसे तरह सरदार पकवंत सिंग दी वड़ी कन्या दा नंदकार जो महराजा फ्रीद कोटनल होया सी इस कराने दे कई सरदार अंग्रेजी राज समें वड़े वड़े ओध्यां पर रह चुके हन अते हुन भी हन इस दे नाल ही इस कताब भी समापती इथे ही हुन दी है जे सारे नो इह कताब वदिया लगी होवेता ली साडे चैनल नो बातो बात सब्सक्राइब करो लाइक करो अते शेयर करो तानवाद वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते